नमस्कार दोस्तों, आप कैसी हैं और आपके अपने चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों। दोस्तों, आप Indian Navy एमआर की प्रिपरेशन और गवर्नमेंट जॉब के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और आपको यह वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करना ना भूलें। दोस्तों, आज हमारी ये बाईसवां दिन है और बाईसवें दिन की ये दूसरी वीडियो है। आपने हमारी पहले वाली वीडियो नहीं देखी तो आप हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। दोस्तों, आज मैं आपको कुछ मैथ के क्वेश्चन कराऊंगा, आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहना। दोस्तों, आज मैं आपको लाभ और हानि के क्वेश्चन कराऊंगा। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, कोई व्यक्ति दस रुपये में ग्यारह संतरे खरीद कर ग्यारह रुपये में दस संतरे बेचता है। इस लेन देन में उस व्यक्ति को कितना लाभ या हानि होती है? आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, दस रुपये में ग्यारह संतरे खरीद कर ग्यारह रुपये में दस संतरे बेचता है। दोस्तों, पहले तो बुक वाले तरीके से करवाऊंगा दोस्तों इस क्वेश्चन को, फिर ट्रिक से करवाऊंगा। पहले मैं बुक्स वाले तरीके से करवाता हूं दोस्तों इस क्वेश्चन को। दोस्तों, आपको सबसे पहले क्या करना, दस रुपये में ग्यारह संतरे खरीदता है तो दस रुपये में ग्यारह का एलसीएम लेंगे दोस्तों, दस का और ग्यारह का एलसीएम लेंगे दोस्तों, आपका एलसीएम होगा, आपका एलसीएम होगा दोस्तों एक सौ दस, एक सौ दस होगा दोस्तों। आप एलसीएम लोगे, दस और ग्यारह का एलसीएम लोगे तो एक सौ दस आपका एलसीएम हो गया। माना कि कुल संतरे खरीदे, ये हमारे टोटल संतरे हो गए दोस्तों। हम मान लेते हैं कि हमारे एक सौ दस संतरे हैं बेचिया। दोस्तों हम क्या करेंगे, अब इसमें पूछ रखा है कोई व्यक्ति दस रुपये में ग्यारह संतरे खरीद कर, दस रुपये में ग्यारह संतरे खरीद कर, तो हम क्या करते हैं दोस्तों, दस बटे ग्यारह, दस बटे ग्यारह और टोटल संतरे कितने हैं दोस्तों, दस बटे ग्यारह कर दिया दोस्तों, और टोटल संतरे कितने हैं एक सौ दस, तो एक सौ दस से किया तो इसको काटेंगे दोस्तों, ये एक मिनट दोस्तों, इसको काटा, दस आ गया और ये दस रहता है, दस की दस के साथ गुणा की तो सौ आ गया, एक तो सौ ये हो गया दोस्तों। और फिर उसमें पूछ रखा है, यहाँ पर सौ आ गया दोस्तों, और इसमें पूछ रखा है ग्यारह रुपये में दस संतरे बेचता है, इस लेन देन में उस व्यक्ति को कितना लाभ या हानि होती है। ग्यारह रुपये में दस संतरे बेचता है, फिर क्या करेंगे दोस्तों, ग्यारह बटे दस, यहाँ पर क्या किया दोस्तों, ग्यारह बटे दस और टोटल संतरे कितने हैं एक सौ दस, तो इसको काटेंगे दोस्तों, जीरो से जीरो गई और ग्यारह गुना में ग्यारह, ग्यारह गुना में ग्यारह, तो आपका यहाँ पर एक सौ इक्कीस हो गया दोस्तों। जीरो से जीरो काट दी दोस्तों, और यहाँ पर ग्यारह, ग्यारह की ग्यारह के साथ गुना की तो एक सौ इक्कीस हो गया, और यहाँ पर हमारा सौ है।
हमें पता है दोस्तों उसे इक्कीस रुपये का लाभ हुआ, इक्कीस रुपये का लाभ हुआ दोस्तों, क्योंकि सौ का तो लेकर आया था दोस्तों, सौ का तो लेकर आया था, हमें पता है सौ का तो सामान लेकर आया था। यहाँ पर सौ आया इसका आंसर, हमें पता है सौ का तो लेकर आया था, और इक्कीस, एक सौ इक्कीस का उसने बेच दिया, तो एक सौ इक्कीस उसे केवल इक्कीस का फ़ायदा होगा। हम यहाँ पर क्या करेंगे दोस्तों, वह सौ पर लाभ हुआ, सौ पर लाभ हुआ दोस्तों, सौ पर ही लाभ होगा। एक सौ इक्कीस माइनस सौ तो कितने रुपए का फ़ायदा हुआ, इक्कीस का, उसे केवल इक्कीस रुपये का फ़ायदा हुआ। नुकसान होता तो दोस्तों सौ से ही नुकसान करते हम, सौ में से दस का नुकसान होता तो सौ में से माइनस दस करते तो नब्बे रह जाता, फ़ायदा होता तो सौ में से दस का फ़ायदा होता तो दस कर देते तो एक सौ दस हो जाता। दोस्तों आप इस क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं दोस्तों, आपको मैं दिखा देता हूँ। इस क्वेश्चन का आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। यहाँ पर सौ आ गया दोस्तों और यहाँ पर एक सौ इक्कीस आ गया, और आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। दोस्तों आपको मैं ट्रिक से भी बता देता हूँ ये कैसे हल होगा। दोस्तों आपको सबसे पहले क्या करना है, ग्यारह बटे दस उसमें पूछ रखा दोस्तों, और दस बटे ग्यारह करना है दोस्तों। आप यहाँ पर देख सकते हैं, और इनकी क्रॉस मल्टीप्लाई करनी है। क्रॉस करोगे तो दोस्तों ये ऐसा आएगा, ग्यारह गुना में ग्यारह माइनस दस गुना में दस और बटे में दस गुना में दस। ये शॉर्ट ट्रिक है दोस्तों। और गुना में परसेंट में निकालना है तो गुना में सौ आ गया सौ। दोस्तों हम ग्यारह ग्यारह की ग्यारह के साथ गुना करेंगे तो यहाँ पर आ गया एक सौ इक्कीस, और दस की दस के साथ गुना करेंगे तो यहाँ पर सौ आ गया। आप यहाँ पर देखते हैं यहाँ पर सौ आ गया, और नीचे दस की दस के साथ गुना करेंगे तो यहाँ पर सौ आ गया, और यहाँ पर गुना में सौ है तो यहाँ पर गुना में सौ आ गया। आप यहाँ पर देख सकते हैं। और हम इसको काटेंगे, जीरो के साथ जीरो गई, आप यहाँ पर देख सकते हैं जीरो के साथ जीरो, जीरो के साथ जीरो गई दोस्तों, और एक सौ इक्कीस माइनस सौ कितने रह गया, इक्कीस आंसर आ गया दोस्तों। ये शॉर्ट ट्रिक थी, इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं दोस्तों, आपको मैं दिखा देता हूँ। दोस्तों आपको कोई भी क्वेश्चन समझ में ना आए आप कमेंट में पूछ सकते हैं, और भी आपका कोई भी डाउट हो दोस्तों आप कमेंट में पूछ सकते हैं। अगली वीडियो किसके ऊपर बनाऊं दोस्तों उसके बारे में भी आप बता सकते हैं। अगला क्वेश्चन, यदि सोलह वस्तुएं का क्रय मूल्य बारह वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर हो तो लाभ या हानि परसेंट ज्ञात करें।
यदि सोलह वस्तु वस्तुओं का क्रय मूल्य बारह वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर हो तो दोस्तों इन क्वेश्चनों में यदि विक्रय मूल्य की वस्तु क्रय मूल्य की वस्तु से अधिक हो तो दोस्तों हानि होगी, कम हो तो लाभ होगा। मैं आपको दोबारा से बता देता हूँ दोस्तों, इस प्रकार के प्रश्नों में यदि विक्रय मूल्य की वस्तुएं क्रय मूल्य की वस्तुओं से अधिक हो तो हानि होती है, कम हो तो लाभ होता है। दोस्तों हमें क्या करना है, यदि सोलह वस्तुओं का क्रय मूल्य बारह वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर हो तो दोस्तों इसमें हम फॉर्मूले के हिसाब से करेंगे। दोस्तों इसमें अंतर कितना है, सोलह और बारह में अंतर कितना है, अंतर देखेंगे, अंतर कितने का, चार का, चार का अंतर है दोस्तों। तो दोस्तों चार का अंतर है तो हम यहाँ पर चार लिख दिया, आप यहाँ पर दे सकते हैं। लाभ या हानि परसेंट ज्ञात करें, परसेंट में निकालनी है, इसमें पूछ रहा लाभ या परसेंट में ज्ञात करें। यहाँ पर सौ आ गया दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं सौ। और हमें विक्रय मूल्य की वस्तुएं कितनी है दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं बारह। विक्रय मूल्य की वस्तुएं कितनी है दोस्तों, बारह, बारह, तो यहाँ पर आ गया बारह। तो इसको काटेंगे दोस्तों, ये जाएगा दोस्तों चार से ही काट देते हैं दोस्तों इसको, चार तीन बारह, और सौ को चार से काटेंगे दोस्तों, ये पच्चीस पर जाएगा, और पच्चीस की चार के साथ गुणी गुणा की तो पच्चीस चौका सौ, तो दोस्तों सौ यहाँ पर सौ आ गया, सौ बटे तीन। तो दोस्तों परसेंट में निकालना है, हम क्या करेंगे, तीन की सौ को गुणा वो भाग देंगे दोस्तों, यहाँ पर सौ को सौ को तीन से भाग देंगे दोस्तों, सौ को तीन से भाग देंगे तो दोस्तों आपका आंसर आएगा, आपको यहाँ से तैंतीस, तैंतीस सही एक बटे दो परसेंट आपका आंसर आएगा दोस्तों। तैंतीस सही एक बटे दो आपका परसेंट आपका आंसर आएगा दोस्तों। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, आसान क्वेश्चन है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, एक घोड़ा रुपये बारह सौ बत्तीस का बेचकर मैंने बारह परसेंट लाभ कमाया, मेरा क्रय मूल्य ज्ञात करें। बारह परसेंट लाभ कमाया मतलब सौ में से बारह परसेंट उसने लाभ कमाया दोस्तों। इस क्वेश्चन को दोस्तों फॉर्मूले से करेंगे, आपको मैं फॉर्मूला दिखा देता हूँ। ये फॉर्मूला है, हमें इसमें पूछ रखा है इसका क्रय मूल्य ज्ञात करें। क्रय मूल्य का फॉर्मूला ये है, क्रय मूल्य बराबर विक्रय मूल्य गुणा में सौ बटे में सौ प्लस लाभ। लाभ हुआ दोस्तों, आपको मैं बता देता हूँ, इसमें तो पूछ रखा है बेचकर बारह सौ बत्तीस का बेचकर मैंने बारह परसेंट लाभ कमाया, तो यहाँ पर प्लस लाभ आ गया, तो यहाँ पर होता है दोस्तों बेचकर मैंने बारह परसेंट हानि कमाई, तो हानि हुई तो क्या करें? हानि होती तो दोस्तों हम यहाँ पर क्या करेंगे, सौ माइनस हानि लिखी होती दोस्तों, कितने की दस की होती तो सौ माइनस दस तो नब्बे हो जाता दोस्तों। अब यहाँ पर बारह परसेंट का लाभ हुआ तो सौ प्लस बारह तो एक सौ बारह हुए दोस्तों, ऐसा होगा। दोस्तों आपको कैसे करना आपको बता देता हूँ, इस फॉर्मूले की तरह इस क्वेश्चन को पुट करना दोस्तों। इसमें पूछ रखा है बारह सौ बत्तीस का बेचकर मैंने बारह परसेंट लाभ कमाया, विक्रय मूल्य कितना हमारा बारह सौ बत्तीस और यहाँ पे गुणा में सौ है फॉर्मूले में, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे गुणा में सौ। और दोस्तों लाभ कितने का हुआ, लाभ कितने का सौ प्लस लाभ, लाभ कितने का बारह परसेंट, तो सौ प्लस बारह कितने हो गए एक सौ बारह, एक सौ बारह हो गए दोस्तों। आप यहाँ पर देख सकते हैं, इसको काटेंगे दोस्तों, ये सीधा ग्यारह पे गया और ग्यारह गुणा में ये सौ रह गया, ग्यारह गुणा में सौ करेंगे तो हमारा आ गया दोस्तों। एक बार सही अच्छी तरीके ग्यारह सौ आपका आंसर आ गया दोस्तों। ये गया दोस्तों, मैंने बता दिया ये ग्यारह पे गया और ग्यारह गुना में सौ तो ग्यारह सौ आपका आंसर आ गया। और दोस्तों यहाँ पर अब तो लाभ हुआ दोस्तों, यहाँ पर बारह परसेंट लाभ हुआ, यहाँ पर हानि होती दोस्तों, दस परसेंट की हानि होती, हानि होती तो क्या करते दोस्तों, यहाँ पर सौ माइनस दस करते नब्बे हो जाता, तो यहाँ पर भी नब्बे आता, यहाँ पर भी नब्बे आता, जीरो से जीरो काटेंगे जो कटेगे कटेगा दोस्तों वो आंसर आएगा, यहाँ पर आंसर लिख देते। अब यहाँ पर लाभ हुआ दोस्तों, सूत्र यही रहेगा दोस्तों, सूत्र में यहाँ पर ये चेंज हो जाएगा, यहाँ पर हानि होती तो माइनस हानि आ जाता, अब लाभ हुआ तो लाभ आ गया दोस्तों। इस क्वेश्चन का आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं दोस्तों। आज के लिए इतना ही। और दोस्तों इसकी एक और वीडियो आएगी, लाभ और हानि की एक और वीडियो मैं बनाऊंगा। और दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करना ना भूलें, और आप इस चैनल पर नए आई तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और आपका कोई भी डाउट हो दोस्तों आप कमेंट में पूछ सकते हैं। आज का आपका दिन शुभ रहे, देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।